हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Welcome back to MindWin. I am Shubham Mahajan, your faculty for general studies. दोस्तों, आज का आपको टॉपिक बड़ा ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। आपने थंबनेल में तो इसका देख ही लिया होगा। ये टॉपिक आपके लिए एक डिसीजिव टॉपिक हो सकता है for your JKP constable exam. बड़ा ज़्यादा जो है ग्रीवियंसेस आ रही थी, बड़ी ज़्यादा क्वेरीज आ रही थी कि सर इसके ऊपर कुछ जो है आप डिटेल्ड एक वीडियो बनाइए। तो मैंने सोचा कि इसके बारे में क्या किया जाए, पहले तो आपको MCQs वगैरह जो है डिलीवर किया जाए। इस MCQs की सेशन जो है स्ट्रेंथ होगी, ये होगी थर्टी क्वेश्चंस की। अगर आपको लगेगा कि आपको और जो है इनके ऊपर MCQs प्रैक्टिस के लिए चाहिए तो आप हमें कमेंट सेक्शन पे एक बार नोटिस कर देना, तो हम इसके ऊपर फिर से काम करेंगे। तो आज का सेशन जो है पूरी तरह से संडे आप अगर घर में इंजॉय कर रहे हैं तो हम आपकी कोशिश करेंगे कि आप उसको इंजॉय ना करो, अपने एग्जाम की तरफ जो है थोड़ा फोकस करो। तो तभी ये आज के लिए आपका सेशन बड़ा इंपॉर्टेंट सेशन लाया मैंने। तो चलिए फिर आज के सेशन को शुरू करते हैं। वीडियो के एंड तक बने रहना, और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो पहला क्वेश्चन देखिए, the department responsible for implementing Sampoorna Bima Gram Yojana is. ठीक है, पहले तो बात करते हैं, इसके आंसर को भी रहने देते हैं। पहले तो बात करते हैं what is this scheme, the department. पहले क्वेश्चन क्या आपका संपूर्ण बीमा ग्राम योजना, इसके बारे में बात करते हैं। दिस स्कीम, ठीक है, this scheme provides life insurance, ठीक है, life insurance services to people living in the rural areas. ठीक है, हमारे देश में जो रूरल एरियाज आ रहे हैं या आते हैं, वहां पर जो है एक स्कीम हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट ने लॉन्च की है, जिसका क्या काम है, जिसका नाम आता है संपूर्ण बीमा ग्राम योजना। ठीक है, पूरी तरह से रूरल लोगों के लिए ये जो है आती है, हमारी स्कीम आती है। इसमें क्या होता है, ये योजना क्या करती है, एक विलेज को आइडेंटिफाई करती है। ठीक है, एक विलेज को आइडेंटिफाई करती है, उसका मिनिमम क्राइटेरिया कितना आता है, उसका मिनिमम क्राइटेरिया आता है सौ घर उसमें होने चाहिए। ठीक है, सौ घर होने चाहिए, और फिर वहां पर ये जो है स्कीम इंप्लीमेंट हो जाती है। ठीक है, तो फिर ये अब आपसे जो क्वेश्चन पूछा गया था, कौन सा डिपार्टमेंट आता है कि जो इसको स्कीम को क्या करता है, इंप्लीमेंट करता है। तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा। इसका आएगा ऑप्शन नंबर सी आंसर आता है, डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट। ठीक है, क्योंकि अगर आपको ये पता होगा ये एक स्कीम क्या है, एक ये पोस्टल इंश्योरेंस स्कीम है। ठीक है, क्या है ये, ये एक पोस्टल इंश्योरेंस स्कीम है, तभी ये जो है डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट इस स्कीम के लिए क्या है, रिस्पॉन्सिबल है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका आंसर आएगा।
तो चलिए आपके नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। सेकंड क्वेश्चन भी जो है हमारा संपूर्ण बीमा ग्राम योजना के ऊपर ही है, ठीक है। एस बी ई योजना is a scheme that provide aims to, या संपूर्ण बीमा ग्राम योजना is a scheme that aims to provide. अब बताइए इसका आंसर क्या आएगा? हाउसिंग फॉर ऑल आएगा, ये नहीं आएगा क्योंकि ये ग्राम योजना आती है हमारी आवास योजना, ठीक है, ये हमारी ग्राम आवास योजना है, तो ये इसका आंसर नहीं आएगा। तो ऑप्शन नंबर जो है बी, सी और डी आते हैं। इंश्योरेंस फॉर लाइफ स्टॉक्स ये नहीं आएगा। Life insurance to people living in the rural areas, ये ऑप्शन नंबर डी आते हैं। इंश्योरेंस फॉर कैश क्रॉप्स इसका आएगा ऑप्शन नंबर सी आंसर आएगा। Life insurance to people living in the rural areas, ठीक है। ये तो आपको मैंने पहले ही बता दिया जो हमारा डिपार्टमेंट कौन सा आता है, डिपार्टमेंट है हमारा डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट, ठीक है। डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट जो है वो इसके लिए क्या आता है, रिस्पॉन्सिबल आता है, और वही स्कीम को क्या करता है हमारे देश में पूरी तरह से क्या करता है, लगाता है। और पिछली तरह आपको क्वेश्चन की तरह बताया था कि हमारा जो है ये स्कीम क्या करती है, पहले तो एक रूरल एरिया में एक ऐसा विलेज देखेगी जहाँ पर मिनिमम जो है सौ घर होने चाहिए और वहाँ पर फिर ये स्कीम क्या होती है, इंप्लीमेंट होती है, ठीक है। चलिए अब आपका थर्ड क्वेश्चन आता है, on which year national social assistant programme launched. अब बताइए इसका आंसर क्या आता है, ठीक है। पहले तो अब बता देते हैं ये जो नेशनल सोशल असिस्टेंट प्रोग्राम है ये किसको जो है बेनिफिट करता है, इसके कौन से बेनिफिशरीज आते हैं, ये इसके बारे में बात करते हैं। इसके बेनिफिशरीज जो हैं कौन आएंगे, एल्डरली लोग आएंगे, ठीक है, एल्डरली विडोस आते हैं, ठीक है, और लोग कौन से आते हैं, पीपल विद डिसेबिलिटीज, ठीक है। पहले तो आपने क्या करना है, ये चीज़ याद रखनी है। आपसे ये भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो हमारी ये स्कीम आती है नेशनल सोशल असिस्टेंट प्रोग्राम, ये कौन कौन से इसके जो है बेनिफिशरीज आते हैं, तो वो कौन आएंगे, हमारे वृद्ध लोग आते हैं, विडोस आती हैं, और जो वो लोग जिनमें कुछ जो है फिजिकल डिसेबिलिटी होती है, ठीक है। अब अगर बात करते हैं डिपार्टमेंट कौन सा रिस्पॉन्सिबल है स्कीम के लिए, the department responsible for the national social assistant programme is, वो आता है मिनिस्ट्री ऑफ, ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट, ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट ये जो है इसका आता है, ठीक है। और ये जो है इंप्लीमेंट कहाँ पे की जाती है, ये दोनों अर्बन और रूरल जो एरियाज आते हैं दोनों जगह जो है ये हमारी स्कीम एप्लीकेबल है, ठीक है। अब आपसे क्वेश्चन ये पूछा गया था ये कब लॉन्च हुई थी, it was launch in the year 1995, ठीक है। चलिए अगर आपसे ये भी देखिए, आपने डीपीएसपी भी आपका जो है एग्जाम में क्वेश्चन आता है ना, तो यहाँ से आपका एक और क्वेश्चन जो है कवर होता है, directive principle of state policy कौन सा जो है इस स्कीम को क्या करता था, सपोर्ट करता था, वो आता है आपका article number 41 of the Indian constitution, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, that every state should provide public assistance to its citizen in case of old age, employment, sickness, disablement and other cases of undeserved want, तभी इसका जो है आर्टिकल नंबर 40 के साथ डायरेक्टली क्या रिलेशन है। तो देखिए, अगर तो एग्जामिनर ने सोचा कि मैंने ऐसा क्वेश्चन डालना है जो directive principle of state policy को भी कवर करे और Centrally Sponsored Schemes को भी कवर करे, तो क्या पता आपसे ये वाला क्वेश्चन पूछा जाए। ठीक है, तो चलिए ये वाला क्वेश्चन हो गया आपका। फोर्थ क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। When was MGNREGA scheme officially launched? पहले तो आपने इसकी एब्रीवेशन याद रखनी है, ठीक है। पहले आपको इसकी एब्रीवेशन याद करा दूं मैं, वो आती है महात्मा गांधी, ठीक है, Mahatma Gandhi national rural employment scheme, ठीक है, एम्प्लॉयमेंट गारंटी स्कीम। ये चीज़ आपने सबसे पहले जो है इसके बारे में याद रखना है। तो क्या पता आपसे बड़ा आसान ही पूछा जाए इसकी जो है क्या आते हैं, खाली इन्होंने क्या किया जाए एब्रीवेशन ही पूछ लिया जाए। अब बात करते हैं ये कब लॉन्च हुई थी, इसके बारे में आपसे क्वेश्चन पूछा गया, तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा। इसका आएगा option number A, second Feb 2006। इस स्कीम का क्या बेनिफिट है, इसमें क्या होता है, 100 डेज का जो है सेंट्रल गवर्नमेंट आपको क्या करती है, कार्ड बना के देती है, जिसमें आपको 100 डेज की जो है एम्प्लॉयमेंट गारंटी मिलेगी ही मिलेगी, ठीक है। तो ये जो है इसका क्वेश्चन का आंसर आएगा। और अगर आपसे ये पूछा जाए कि ये एक्ट पास कब हुआ था, this act was passed by the government of India on twenty third August 2005। ये भी क्वेश्चन आप याद रखना। हमारे देश में लॉन्च कब हुई थी, वो हुई थी सेकंड फेब 2006 पर हमारे देश ने इसको लॉन्च कब किया था या हमारे पार्लियामेंट ऑफ इंडिया ने इसको कब लॉन्च किया था, इस एक्ट को कब पास किया था, वो आता है ट्वेंटी थर्ड अगस्त 2005। ये मैं यहाँ पर लिख भी देता हूँ, ठीक है। तो चलिए फिफ्थ क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। It is a scheme that aims to bridge the digital divide by training rural citizens to use digital devices and the internet. Simple आपसे ये पूछा गया है इनमें से कौन सी स्कीम है जिसका क्या काम है, ये करता है आपको ट्रेनिंग देता है, ठीक है। जितने हमारे युवा वर्ग के लोग हैं उसको ट्रेनिंग देता है, किसके ऊपर, ट्रेनिंग ऑन इंटरनेट, ठीक है। इंटरनेट, आपको इंटरनेट चलाने की और उसके साथ साथ जो है डिजिटल पेमेंट्स की क्या करता है, ट्रेनिंग देता है। अब बताइए ये कौन सा जो है आपका स्कीम आता है, क्या वो PMGSY आता है? ये तो आएगा नहीं क्योंकि इसका नाम क्या आता है, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना। या तो अब आपसे तीन ऑप्शन है, या पीएमजी दिशा या पीएम अभ्यास या option number D none of the above. बताइए इसका आंसर क्या है। इसका आएगा option number B PMG Disha, ठीक है। It was launched on eighth October 2017, ठीक है, अंडर द मिशन ऑफ प्रधानमंत्री, ठीक है, प्रधानमंत्री ग्रामीण डिजिटल, ठीक है, प्रधानमंत्री ग्रामीण डिजिटल साक्षरता अभियान, ठीक है, साक्षरता अभियान। तो इस स्कीम के अंदर जो है ये वाली स्कीम लॉन्च की गई थी। तो इसका काम क्या है, ये ट्रेनिंग देता है रूरल सिटीजन्स को डिजिटल डिवाइसेस को यूज़ करने के लिए, इंटरनेट यूज़ करने के लिए। और आज के टाइम पे जो इंटरनेट और डिजिटल पेमेंट्स का सिस्टम पूरी तरह से हो गया हुआ है, उसके जो है मॉड्यूल में जो है आपको काम करवाया जाता है। तो ठीक है, फिफ्थ क्वेश्चन हो गया आपका। सिक्स क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। पहले क्वेश्चन देखिए, which of the following scheme deals with the aim to reduce child mortality and acceleration the process of full immunization coverage for children at a rapid pace. ठीक है, अब ये स्कीम क्या इंश्योर करती है कि सारे जो बच्चे हैं हमारे देश में दो साल की उम्र के कम के और उसके साथ साथ जो प्रेग्नेंट वुमेन है वो पूरी तरह से क्या है, फुली इम्यूनाइज्ड है किसी भी तरह से बीमारी को, और उनको हमारे देश में जितनी भी जो है मेडिसिन है उनसे इनको क्या है पूरी तरह से इनकी वैक्सीनेशन हो जाए। तो सिंपल आया आपका, कौन सी ऐसी स्कीम है जो हमारे देश में जो हमारे छोटे बच्चे हैं, जो दो साल की उम्र के कम के बच्चों की जो है मॉर्टेलिटी रेट, मॉर्टेलिटी क्या होता है, उनका डेथ रेशियो जो है उसको कम करने के लिए, और जो हमारी प्रेग्नेंट वुमेन्स हैं उनके लिए जो है इम्यूनाइजेशन स्कीम जो है कौन सी आती है, क्या वो ऑप्शन नंबर ए आता है नेशनल वैक्सीनेशन स्कीम, या मिशन इंद्रधनुष, या ऑप्शन नंबर सी आता है नेशनल इम्यूनाइजेशन स्कीम, या ऑप्शन नंबर डी आता है नन ऑफ द अबव। इसका आएगा option number C answer, national immunization scheme. ठीक है, तो एक और चीज़ मैं बता दूं, ये जितने भी क्वेश्चन है बिल्कुल आपके JKP CONSTABLE के स्टैंडर्ड के हिसाब से जो है ये क्वेश्चन डाले गए हैं। ठीक है, तो चलिए सेवन्थ क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। Which of the following is a national mission to improve farm productivity and ensure better utilization of the resources in the country. अब बताइए इसका आंसर क्या आएगा, कौन सी ऐसी स्कीम है जो हमारे देश में फार्म प्रोडक्टिविटी को बढ़ा रही है, बेटर यूटिलाइजेशन हो रही है रिसोर्सेज की हमारे देश में, ये कौन सी स्कीम से हमारे देश में जो है बेनिफिट्स हो रहे हैं? क्या वो प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना है, या प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना है, प्रधानमंत्री कृषि आभूषण योजना है, या ऑप्शन नंबर डी प्रधानमंत्री सिंचाई योजना। इसका आएगा ऑप्शन नंबर बी आंसर आता है प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना। ठीक है, तो चलिए सेवन्थ क्वेश्चन हो गया आपका। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका, ये बड़ा आसान क्वेश्चन है, इसका आप दो मिनट में आंसर दे सकते हैं। Which of the following is a program that aims to provide all weather road connectivity to the rural areas. हमारे देश के जितने पिछड़े इलाके हैं उनको कनेक्ट करने के लिए पूरे साल 24/7 and with respect to 365 days of the year कौन सी ऐसी स्कीम है जिसमें इनको ये लाभ मिल रहा है? क्या वो प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना है, या कृषि सिंचाई योजना है, या ऑप्शन नंबर सी या ऑप्शन नंबर डी? इसका आएगा ऑप्शन नंबर ए आंसर, जिसकी जो है शॉर्ट फॉर्म क्या आती है PMGSY।
ठीक है, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना। तो चलिए नाइन्थ क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। Which of the following is a credit linked subsidy scheme. ठीक है, कौन सी ऐसी जो है सब्सिडी स्कीम है जिसमें आपको जो है उधार मिलता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से। अब इसका काम क्या है? This scheme aims to facilitate access to the affordable housing for the low and the moderate income residents of the country. इसका काम क्या है? हमारे देश में जितने भी बेचारे जो गरीब लोग हैं उनको हाउसिंग फॉर ऑल के बैनर के अंडर घर मिल रहे हैं और उसके लिए क्या मिल रहा है? लोन मिल रहा है। ठीक है, तो बताइए ये कौन सी स्कीम आती है? या P M G S Y, P M Awas, P M G A Y या P M G S Y. बताइए इसका आंसर क्या आएगा? इसका आएगा ऑप्शन नंबर सी आंसर, प्रधानमंत्री, ठीक है, प्रधानमंत्री आवास योजना। ठीक है, प्रधानमंत्री आवास योजना जो है इसका आंसर आएगा। तो चलिए टेंथ क्वेश्चन के ऊपर। In 2022 which state or UT administration was awarded by the government of India for providing electricity ahead of the deadline at all the villages under the Saubhagya scheme? सबसे पहले तो बात करते हैं कि भाई ये सौभाग्य स्कीम है क्या। इस स्कीम का काम है to provide, to provide electricity. ठीक है, हमारे देश में इलेक्ट्रिसिटी हर घर हो, घरों में, ठीक है, हमारे देश के जितने घर हैं या पिछड़े जितने भी जो हैं घर आते हैं या पिछड़े जितने भी इलाके हैं उन सबको जो है इलेक्ट्रिसिटी मुहैया करवाने वाली कौन सी स्कीम आती है? वो आती है सौभाग्य स्कीम। 2022 में कौन सी ऐसी स्टेट आती है या यूनियन टेरिटरी आती है जिसको ये अवार्ड मिला था? तो इसका आएगा ऑप्शन नंबर सी, हमारी जम्मू एंड कश्मीर यूटी। ठीक है, ये चीज़ याद रखना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट आपके लिए क्वेश्चन हो सकता है। ठीक है, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। 2022 में सौभाग्य स्कीम का जो है इनको अवार्ड मिला था कि हमारी जो है डेडलाइन से पहले ही इन्होंने क्या किया था, हर एक डिस्ट्रिक्ट को, हर एक हाउस होल्ड को क्या की थी, इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करवाई थी। खाली एक तहसील रह गई थी, ठीक है, या डिस्ट्रिक्ट रह गई थी, वो आती है किश्तवाड़। ठीक है, ये चीज़ याद रखना। तो चलिए आपका इलेवेंथ क्वेश्चन आता है, which of the following scheme deals with LPG connection across whole India. बड़ा आसान क्वेश्चन है ये, क्या वो सौभाग्य स्कीम है, उज्जवल योजना है, PMAY है या PMGSY है? इसका आएगा option number B answer, Ujjwal Yojana. ठीक है, तो चलिए ट्वेल्थ क्वेश्चन के ऊपर। मुद्रा योजना इस स्कीम, ठीक है, Mudra Yojana is a scheme by the government of India that provides, अब बताइए इसका आंसर क्या आएगा, बताइए क्या वो ऑप्शन नंबर ए आता है loan to all citizen under the forty years of age, या credit scheme for college going students, या loans to micro and small enterprises, या लोन फॉर वुमेन। बताइए इसका आंसर क्या आएगा। इसका आएगा, पहले तो मैं आपको बता दूं ये जो मुद्रा, मुद्रा योजना है, इसकी एब्रीवेशन क्या आती है? द मुद्रा योजना की एब्रीवेशन आती है micro units, micro units development, development and refinance agency. ठीक है, ये भी आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ठीक है, तो अगर आपसे ये पूछा जाए ये कब लॉन्च हुई थी, ये लॉन्च हुई थी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने इसको लॉन्च किया था 8 अप्रैल, ठीक है, 8 अप्रैल 2015 को जो है इसको लॉन्च किया था। अब बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा? इसका आएगा ऑप्शन नंबर सी आंसर आता है, the loans to micro and small enterprises. हमारे देश में जितने भी जो है छोटे एंटरप्राइजेस आते हैं, जो घरों में ही जो है एक तरह की आप कह सकते हैं फैक्ट्री लगा के बैठे हैं या घरों से ही जो है आगे डिलीवरी का काम करते हैं, उनके बिजनेस को बूस्ट करने के लिए जो है ये स्टार्टअप स्कीम है। ठीक है, तो चलिए आपका थर्टींथ क्वेश्चन आता है, Shishu, Kishore and Tarun schemes are related to which centrally sponsored scheme? बताइए कौन सी ऐसी स्कीम आती है जिसमें तीन टर्म्स आती हैं, शिशु, किशोर और तरुण स्कीम। इसका भी जो है क्या आएगा, ऑप्शन नंबर डी आंसर आएगा, मुद्रा स्कीम। अब बात करते हैं ये क्या, आपको पता है मुद्रा स्कीम में क्या होता है, लोन मिलते हैं हम लोगों को काम करने के लिए, अपने जो है बिजनेस को बढ़ाने के लिए। तो जो इसमें शिशु कैटेगरी आती है ना, ठीक है, जो शिशु कैटेगरी आती है इसमें लोन आपको कितना मिलता है, ठीक है, लोन आपको कितना मिलता है, ये मिलता है फिफ्टी थाउजेंड तक। ठीक है, और जो आपका किशोर आता है, ठीक है, किशोर आता है, किशोर में आपको लोन किधर तक मिलेगा, ये आपको लोन मिलेगा पाँच लाख तक। ठीक है, और आपका तीसरा जो आता है वो आता है तरुण। तरुण में आपको कहाँ तक लोन मिलेगा, लोन अप टू टेन लैक्स। ठीक है, तो चलिए ये भी आपका क्वेश्चन हो गया। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं, फोर्टीन्थ क्वेश्चन के ऊपर। Which of the following scheme was announced by uh, Prime Minister Narendra Modi on his first Independence Day speech on 15th August nine, uh, 2014? ये तो हम जानते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो सबसे पहली बार प्रधानमंत्री बने थे वो बने थे 2024 के इलेक्शंस में। ठीक है, तो 2024 में चुने जाने के बाद उनकी पहली जो इंडिपेंडेंस स्पीच थी, इंडिपेंडेंस डे की स्पीच थी 15 अगस्त की, उसमें उन्होंने कौन सी स्कीम को लॉन्च किया था? क्या वो option number A, option number A आता है मुद्रा स्कीम, या ऑप्शन नंबर बी आता है PMGSY, या ऑप्शन नंबर सी आता है भारत मनी, या ऑप्शन नंबर डी आता है जन धन योजना। इसका आएगा ऑप्शन नंबर डी आंसर आता है। और ये इन्होंने कब लॉन्च की थी? It was launched on 28 August 2014। ठीक है, तो चलिए आपका फोर्टीन्थ क्वेश्चन हो गया, तो फिफ्टींथ के ऊपर चलते हैं। The slogan of the Jan Dhan scheme is, बताइए, मेरा पैसा देश का पैसा, या ऑप्शन नंबर बी आता है हम सबका भरोसा बैंक अपना, या मेरा खाता, खाता भाग्य विधाता, या option number D none of the above. इसका आएगा ऑप्शन नंबर सी आंसर, मेरा खाता भाग्य विधाता। ठीक है, तो चलिए सिक्सटीन क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं।
Which of the following program was launched by the Ministry of Law and Justice in collaboration with the Ministry of Electronics and Information Technology? 2017 में कौन सी ऐसी स्कीम लॉन्च की गई थी? कौन से डिपार्टमेंट इन्वॉल्व है इसमें? Ministry of Law and Social Justice, और उन्होंने किसके साथ कोलैबोरेशन किया था? Ministry of Electronics and Information Technology. अब बताइए इसका आंसर क्या आएगा? डिजिटल लॉ पढ़ाई, टेली लॉ इनिशिएटिव, या option number C digital justice initiative, या option number D none of the above. इसका आएगा option number B answer, tele law initiative. अब आप बात करते हैं इसका स्कीम का काम क्या है। इस स्कीम का काम आता है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, ठीक है। इस काम, इस स्कीम का काम है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करना और फेलिशिएट करना जितने हमारे जो है क्या कहते हैं, जितने हमारे रूरल एरियाज है ना, ठीक है, जितने हमारे रूरल एरियाज है जहाँ से लोग जो है कोई क्या कहते हैं वकीलों को अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, उनको वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू या टेलीफोन कॉल्स के थ्रू जो है जितने प्रैक्टिसिंग लॉयर्स हैं जो ज़्यादा मतलब अच्छे हैं, जो ज़्यादा बड़े ज़्यादा इंटेलिजेंट हैं, उनको जो है उनके साथ क्या करना, कनेक्ट कराना, कनेक्ट करवाना और उनसे क्या करना, उनको जस्टिस की जो है डिमांड करवाना जल्दी से, ठीक है। तो इसका सिक्सटीन का जो है ऑप्शन नंबर बी आंसर आएगा। तो चलिए सेवनटीन्थ क्वेश्चन आता है आपका, द Rashtriya Vayoshri Yojana is a scheme that provides. अब बताइए इसका आंसर क्या आएगा। जो राष्ट्रीय वयोश्री योजना है ये क्या काम करती है? पहला ऑप्शन है हाउसिंग फॉर एल्डरली पीपल, या legal aid to elderly people, या option number C nutritional diet to elderly people, या option number D physical aids and assisted living devices to the senior citizen. इसका ऑप्शन नंबर डी आंसर आएगा, ठीक है। अब इसका काम क्या है? जैसे हमारे क्या होते हैं वॉकिंग स्टिक्स वगैरह हो गए, ठीक है, वॉकिंग स्टिक्स वगैरह हो गए, या और चीज़ें होगी जैसे हेयरिंग डिवाइसेस हो गए, क्रचेस जिसको कहा जाता है, जो बैसाखी जिसको कहा जाता है, ट्राईपॉड्स वगैरह, हेयरिंग एड्स वगैरह, व्हील चेयर्स वगैरह, ये सब चीज़ें जो हमारे वृद्ध लोगों को ज़रूरत होती है बूढ़ी एज में, तो वो चीज़ों को इन स्कीम के थ्रू क्या करना, उनको पहुंचाना, ठीक है। तो चलिए आपका सेवनटीन्थ क्वेश्चन हो गया। अब चलिए एटीन्थ क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। The other name of Atal Pension Yojana was, बताइए जो हमारा अटल पेंशन योजना है इसका ओल्डर, सॉरी मैंने पहले अदर बोल दिया, इसका पुराना नाम पहले क्या था? क्या वो ऑप्शन नंबर ए कार्य योजना है, या ऑप्शन नंबर बी स्वावलंबन योजना है, या ऑप्शन नंबर सी आता है निष्ठावान योजना, या option number D Karuna Nidhi scheme. इसका आएगा ऑप्शन नंबर बी स्वावलंबन योजना, ठीक है। अब ये लॉन्च कब हुई थी? ये हुई थी नाइन मई 2015 को कोलकाता में की गई थी। और इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या आता है? इकोनॉमिक सिक्योरिटी क्या करना, पहुंचाना, ठीक है। अब क्या होता है, जो हमारे जितने वृद्ध लोग हैं वो किसी ना किसी कारण में क्या करते हैं, काम छोड़ देते हैं। सीरियस हेल्थ इश्यूज हो सकते हैं, फैमिली इश्यूज हो सकते हैं, जिसमें आपका मेन जो कॉज होता है क्या होता है, एज फैक्टर होता है। तो इन लोगों को पेंशन जो है मुहैया करवाना इस स्कीम का काम आता है, ठीक है। तो चलिए ये क्वेश्चन हो गया आपका। नाइनटीन्थ क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। वंदना कटारिया, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर एक जम्मू एंड कश्मीर की पर्सनैलिटी भी आती है। वंदना कटारिया, तजमुल इस्लाम, फिर जो है साक्षी मलिक, अवनी लखारा या Avani Lekhara has been brand ambassador of which centrally sponsored scheme. बताइए इसका आंसर क्या आएगा। ये जो लोग हैं ये कौन सी Centrally Sponsored Scheme के ब्रांड एम्बेसडर चुने गए हैं? अब देखिए यहाँ पे मैक्सिमम अगर आपने नोटिस किया होगा ये सब क्या है, वुमेन्स हैं या लड़की हैं। तो ये कौन सी स्कीम आएगी, इसका आएगा ऑप्शन नंबर ए, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान, ठीक है। तो चलिए ये भी हो गया आपका। ट्वेंटी क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। Which scheme was launched by Prime Minister Narendra Modi on 22 Jan 2015 as a part of the Beti Bachao Beti Padhao campaign? कौन सी ऐसी स्कीम है जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ कैंपेन के अंडर लॉन्च की थी? क्या वो ऑप्शन नंबर ए आता है पढ़ाई योजना, ये नहीं आएगा। सुकन्या समृद्धि योजना, युवा भविष्य योजना या option number D child welfare scheme. इसका आएगा option number B answer Sukanya Samriddhi Yojana, ठीक है। तो चलिए आपके दस क्वेश्चन हो, बीस हो गए हैं, दस रह गए हैं अब आपके। अब आगे के जो आपके दस क्वेश्चन हैं ना ये बड़े इंपॉर्टेंट है, ये मैं आपको पहले बोल दूं, ठीक है। ये आपके जो है बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आते हैं, तो इनको जो थोड़ा जो है ध्यान से आप करना। Which of the following scheme is to provide social security during old age and to protect elderly person age 60 and above against a future fall in their interest income. देखिए पहले भी हमने जो है जो एल्डरली लोग हैं उनके ऊपर दो तीन स्कीम्स कर ली हैं, पर ये वाली इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि रिसेंटली जो आपके एग्जाम्स हुए हैं ना, ये SSC का जो दो हज़ार तेईस, दो हज़ार बाईस का जो एग्ज़ाम था ना, वहाँ पर ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो क्या पता वहाँ से इंस्पायर होके भी आपका अगर पेपर डलता है तो क्या ये पूछा जाए। अब बताइए इसका आंसर क्या आएगा। क्या वो ऑप्शन नंबर ए आता है प्रधानमंत्री वय वंदना Yojana, pension scheme, one rank one pension scheme, या ऑप्शन नंबर डी इसका आएगा ऑप्शन नंबर ए आंसर, ठीक है, प्रधानमंत्री वय वंदना योजना। चलिए अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, the original name of PMAY। बताइए इसका आंसर क्या आएगा। PMAY या जिसको कहा जाता है प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री आवास योजना, ठीक है, प्रधानमंत्री आवास योजना जो है इसका पहले नाम क्या होता था? ठीक है, जो इसका ओरिजिनल नाम था वो क्या था? क्योंकि 1985 में ये स्कीम लाई गई थी और किन के द्वारा लाई गई थी? राजीव गांधी जी के द्वारा। ठीक है, राजीव गांधी जी के द्वारा लाई गई थी। अब बताइए इसका आंसर क्या आएगा? इसका आएगा option number C, Indira Awas Yojana. ठीक है, तो चलिए आपका ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन आता है। Which centrally sponsored scheme aims at improving India sport culture at grass root level? जो हमारे देश में स्पोर्ट है, अगर आपने कभी नोटिस किया होगा, हमारे देश का जो स्पोर्ट्स है अब ये बड़ा ज़्यादा जो है फ्लरिश कर रहा है। चाहे वो इंडिविजुअल कोई भी गेम लगा लो या वो आपकी टीम गेम लगा लो, कोई भी जो है इनको अब जो है बड़ी ज़्यादा पहचान मिल रही है। जो हमारे स्पोर्ट्स मैन है ये बड़ा ज़्यादा क्या कर रहे हैं, फ्लरिश कर रहे हैं, कौन सी स्कीम के थ्रू। इसका आएगा option number B answer, Khelo India. ठीक है, खेलो इंडिया। अगर आपसे ये पूछा जाए इसकी लॉन्चिंग ईयर क्या था, this scheme was launch in the year 2017-18 by prime minister Modi. ठीक है, और उस समय के स्पोर्ट्स मिनिस्टर कौन थे? हमारे स्पोर्ट्स मिनिस्टर थे उस समय वो थे विजय गोयल। ठीक है, वो थे विजय गोयल। और दूसरे जो पर्सनैलिटी प्रेजेंट थे वहां पे वो कौन थे? राज्यवर्धन सिंह राठौर। ठीक है, राज्यवर्धन सिंह राठौर। चलिए ये वाला क्वेश्चन आ गया आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। On which year Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana launch? बताइए इसका आंसर क्या आएगा? इसका आएगा ऑप्शन नंबर ए 2018। ठीक है, तो चलिए ट्वेंटी फिफ्थ के ऊपर चलते हैं। Which scheme was launched with the aim of bringing together urban planning, economic growth and heritage conversation या conservation in an inclusive manner to preserve the heritage character of each heritage city? कौन सी ऐसी स्कीम है जिसका काम क्या है? अर्बन प्लानिंग करना, इकोनॉमिक ग्रोथ करना किसी एक सिटी की और उसकी हेरिटेज कंजर्वेशन। जैसे हमारे जम्मू की बात करते हैं, यहाँ का जो मुबारक मंडी पैलेस है इसकी जो है कंजर्वेशन करना। ठीक है, जो वो सिटी किसी स्पेसिफिक चीज़ के लिए अगर जानी जाती है, जैसे हमारी जम्मू सिटी है बड़ी चीज़ों के लिए जानी जाती है, जिसमें सबसे पहले तो मुबारक मंडी पैलेस आएगा, आप रघुनाथ जी टेम्पल कह सकते हैं, बाहू फोर्ट कह सकते हैं। उन चीज़ों को, उन प्लेसेस को कौन सी स्कीम से लाभ मिलेगा या बेनिफिट मिलेगा? इसका आएगा ऑप्शन नंबर बी आंसर, हृदय योजना। ठीक है, तो चलिए अब ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं।
Which of the following is a nation wide initiative to make India more accessible for people with disabilities? बताइए इसका आंसर क्या आएगा। मतलब ऐसी कौन सी स्कीम है जिससे जो है हमारे लोग हैं जिनको डिसेबिलिटी है, जैसे कोई जो है कोई पोलियोग्रस्त है या किसी के मतलब हाथ जो है नहीं चलते हैं, उनको जो है कौन सी स्कीम से बेनिफिट मिलेगा। इसका आएगा option number C, national employment for disables. ठीक है, चलिए ये वाला हो गया आपका। अब आपके चार क्वेश्चन बचे हैं, तो पहला क्वेश्चन आता है उनमें से, the upgrading the skills and training in the traditional arts craft for development scheme is related to. बताइए इसका आंसर क्या है। और एक चीज़ मैं बता दूं, ये स्कीम जो है हमारे देश में किन के साथ रिलेटेड है, ये आती है माइनॉरिटीज़ के साथ। ठीक है, माइनॉरिटीज़ के साथ आती है। और उनका क्या काम है, ये क्या करते हैं, हमारे जो ट्रेडिशनल आर्ट्स वगैरह जो है इनको क्या करते हैं, प्रमोट करते हैं। तो इसका आएगा option number D answer, promote traditional arts and craft of the minority community. ठीक है, इसको उस्ताद जो है स्कीम कहा जाता है। ठीक है, और इसकी एब्रीवेशन क्या आती है, upgrading the skill and training in the traditional arts craft for development. ठीक है, तो चलिए अब चलते हैं हमारे ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन के ऊपर। The abbreviation of P K V Y scheme is, अब बताइए इसका आंसर क्या आएगा। ठीक है, इसका आएगा ऑप्शन नंबर ए, प्रवासी कौशल विकास योजना। ठीक है, हमारा जो इंडियन यूथ है ये उनके साथ रिलेटेड है। इसका काम क्या है इस स्कीम का, उनका जो है कॉन्फिडेंस बूस्ट करना। ठीक है, क्या करना है, इनका कॉन्फिडेंस क्या करना है, बूस्ट करना। जैसे क्या है, हमारे देश के लोग जो हैं, अब आपको पता ही है, बाहर जा रहे हैं ये। ठीक है, जैसे कनाडा लगा लो, यूएस लगा लो, ऑस्ट्रेलिया लगा लो, पढ़ाई करने जा रहे हैं, रोज़गार के रूप में जा रहे हैं, तो उनको जो है एक तरह की वोकेशनल ट्रेनिंग स्कीम है ये, जिससे उनको बाहर जाके कुछ जो है एक तरह का अपने आप में ये ना लगे कि वो उस कंट्री के क्या स्ट्रेंजर्स हैं। ठीक है, तो ये आ गया आपका ट्वेंटी एथ क्वेश्चन का आंसर, प्रवासी कौशल विकास योजना। तो आपका आता है twenty ninth question, which of the following programme focus to develop India's tourism potential in a sustainable and responsible manner. ये भी आपके लिए बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा। क्या वो ऑप्शन नंबर ए आता है भारत दर्शन स्कीम, या नेशनल टूरिज्म मिशन, या स्वदेश दर्शन स्कीम, या ऑप्शन नंबर डी स्वदेशी विलांबन स्कीम। इसका आएगा ऑप्शन नंबर सी आंसर, स्वदेशी या स्वदेश दर्शन स्कीम। तो चलिए आज के सेशन का आपका लास्ट क्वेश्चन आता है, which of the following scheme Aims to transform hundred cities to provide necessary core infrastructure and clean and sustainable environment to enable a decent quality of life to their citizen through the application of smart solution. बड़ा आसान क्वेश्चन है और क्या पता आपसे यही स्कीम के ऊपर जो है एग्जाम में पूछा जाए, क्योंकि ये हमारे जम्मू एंड कश्मीर में टॉक ऑफ द टाउन था। बड़े ज़्यादा इसके क्रिटिसिज्म हुए, बड़े ज़्यादा लोगों ने इसके जो है मतलब, अ, खिलाफ भी बोला, बड़ा ज़्यादा इसके लिए फेवर भी किया। बताइए इसका आंसर क्या आएगा? इसका आएगा option number A, smart city scheme. ठीक है, तो चलिए दोस्तों आज का सेशन आपका on the Centrally Sponsored Scheme पूरी तरह से क्या होता है, ख़त्म होता है। आपसे एक रिक्वेस्ट है हमारे लिए कि अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो आप हमारे चैनल को जो है Like कीजिए, हमारी वीडियोस को Like कीजिए, कमेंट सेक्शन पे बताइए कि क्या ये वीडियो सच में बेनिफिशियल थी आपके लिए या नहीं, और नेक्स्ट टॉपिक आपको कौन सी स्कीम के ऊपर या कौन से टॉपिक के ऊपर चाहिए। अगर आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया हुआ तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को Subscribe ज़रूर कर लीजिए, ताकि हमारी सारी नोटिफिकेशन जो है डेली वीडियोस आपको जो है मॉक टेस्ट आपको जो है नोटिफाई कर दिए जाएं, और हमारे चैनल को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो thank you guys, next video में अब आपके साथ मिलते हैं। आप अपनी तैयारी में पूरी तरह से लगे रहिए।